दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SBI credit card के ट्रांजैक्शन के बारे में, क्योंकि SBI credit card के सेटिंग्स में बहुत सारे ऐसे सेटिंग्स हैं जिनके बारे में आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, या फिर आप कोई भी कार्ड यूज करते हो तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपके पास credit card है और आपने अपने credit card के डिटेल्स, नंबर, सीवीवी नंबर वगैरह किसी दूसरे अपने दोस्तों या फिर रिश्तेदारों के साथ या फिर कहीं पर भी आपने शेयर किया है, कभी पहले कार्ड के डिटेल्स को कोई वेबसाइट में डाला है, तो आपके लिए यह वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज मेरे साथ SBI card transaction से रिलेटेड एक समस्या आई और जिनके बारे में मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर किया जाए ताकि आगे आप लोगों को इस समस्या से उलझना ना पड़े, ये समस्या आपके साथ भी ना हो। तो आप लोग वीडियो पूरा देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेशन वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए हम यहाँ पर SBI credit card का जो एप्लीकेशन है उसे हम यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। ये रहा SBI credit card का एप्लीकेशन, इसे हम ओपन कर लेते हैं। तो मेरा यह एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पर जाएंगे ये थ्री लाइन में। इसके बाद हम यहाँ पर जाएंगे सर्विसेज में। यहाँ पर सर्विसेज दिख रहा होगा, यहाँ पर सर्विसेज में जाएंगे। यहाँ पर देखिए सर्विसेज यहाँ पर दिख रहा है, इसमें जाएंगे हम। इसके बाद यहाँ पर हम जाएंगे मैनेज कार्ड यूजेज में, ये वाला ऑप्शन में जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको नीचे में आपको दिख रहा है manage card usage, domestic transaction, international transaction और टोकनाइज्ड पेमेंट। तो यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन में जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए ये सभी सेटिंग्स दिया हुआ है अलग अलग ट्रांजैक्शन के लिए। जैसे कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन आपको करना है तो यहाँ पर ऑनलाइन का यहाँ पर आप एनेबल कर सकते हैं, डिसेबल कर सकते हैं। इसके बाद पीओएस ट्रांजैक्शन करना है, पॉज ट्रांजैक्शन करना है तो यहाँ पर एनेबल डिसेबल कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट लेस ट्रांजैक्शन करना है यहाँ पर और एनेबल डिसेबल कर सकते हैं। एटीएम ट्रांजैक्शन करना है तो यहाँ पर कर सकते हैं। चलिए हम इसे यहाँ पर कैंसिल करते हैं और यहाँ पर सेट your spend limit, यहाँ पर आप लिमिट भी सेट कर सकते हैं। अपना जो भी ट्रांजैक्शन लिमिट है उसे आप यहाँ पर एक अपने तरीके से यहाँ पर सेट कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर कैंसिल करते हैं, यहाँ बैक चलते हैं और यहाँ पर इसके बाद है आपका इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन। यहाँ पर भी उसी तरह से है। इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के लिए यहाँ पर आप एनेबल डिसेबल कर सकते हैं, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, पीओएस ट्रांजैक्शन, ये सब वगैरह। चलिए इसे भी हम बैक कर देते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर जो लास्ट वाला जो ऑप्शन है, ये वाला ऑप्शन जो है इसमें हम जाएंगे और इसमें जाने के बाद यहाँ पर देखिए यही इसी के लिए हम यहाँ पर वीडियो बना रहे हैं और यही सबसे मेन चीज़ है, इसी को आपको ध्यान से देखना। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर शुरू में यहाँ पर आपका जैसे कि प्राइमरी कार्ड है वो नंबर दिया हुआ है। इसके बाद मैनेज ऑल टोकनाइज्ड ट्रांजैक्शन, यहाँ पर transaction which do not required OTP और पिन, ये चीज़ ये चीज़ गलती से अगर किसी से अगर ऑन हो गया तो आपका कार्ड डिटेल्स कोई भी लेकर के कोई भी ट्रांजैक्शन आपका कर सकता है।
तो यही चीज़ हमसे किसी तरह से यहाँ पर ऑन था, जिसके वजह से मेरा ट्रांजैक्शन कोई और कर लिया और हमें पता भी नहीं चला, और वो मेरा दोस्त था इसलिए मुझे पता चल गया और वो मेरा पैसा फिर वो वापस कर देगा। लेकिन यहाँ पर अगर आप गलती से एनेबल कर देते हैं तो without OTP और पिन के वो ट्रांजैक्शन कर सकता है। तो ये बात सभी को जानना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर ये विदाउट रिक्वायर्ड OTP और पिन उसी के लिए है जो अधिक सबसे ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हैं और सिर्फ अपने फ़ोन में ही वो कार्ड डिटेल्स, पिन वगैरह, सीवी नंबर वगैरह डाल के रखते हैं अपने मोबाइल फ़ोन ही में ही किसी एप्लीकेशन में, और किसी और के साथ शेयर नहीं करते हैं और बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हैं। उसी के लिए यहाँ पर बार बार OTP ना डाले, इसलिए यहाँ पर इस ऑप्शन को दिया गया है। तो आप और हम अगर एक बार ट्रांजैक्शन करते हैं कभी-कभी तो यहाँ पर इसे ऑफ करके ही रखें ताकि आपके साथ किसी भी तरह की फ्रॉड ना हो सके। तो इसी के बारे में हमको बताना था। और भी कई सेटिंग्स यहाँ पर दी गई है। उस SBI credit card से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमें कमेंट करके बताएं, उसके बारे में हम वीडियो लेकर आएंगे। दोस्तों हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर पसंद आया है तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।